दोस्तों निया कक्कर आज बोलीवुड के मोस्ट पोपुलर सिंगर्स में से एक है जिनके गाने हमेशा से ट्रेडिंग में रहते हैं निया कक्कर का हर नया सौंग रिलिज होते ही सूपर हिट हो जाता है निया कक्कर को बच्पन से ही सिंगिंग का शोक है निया कक्कर के स्टो इंडिया की पॉपुलर सिंगर नेहा कक्कर के बारे में कुछ इसे फैक्ट्स जिससे सुनकर आप भी शोक्त रहे जाएंगे साथ ही आपको बताएंगे माता की चोकी पर भजन गाने वाली छोटी सी बच्ची बॉलीवुड की इतनी बड़ी सिंगर केसे बन गई दोस्तों बाद में यह दिली में शिफ्ट हो गए थे नेहा कक्कर भारत में शोचल मीडिया पर सबसे ज्यादा फॉलो की जाने वाले इंडियन सेलीबिटिस में से एक है फेस्बुक पर उनके 31 मिलियन लाइक्स इंस्टाग्राम पर 58 मिलियन फॉलोवर्स और ट्वीटर पर एक मिलिय नहीं चाहिए कि यहां उनका भूरा दोर था नेहा ने चार साल के उम्र से गाना शुरू कर दिया था नेहा कक्कर ने अपने संगीत करियर के शुरवाद भजन और 30 अरती सकी थी वह माता की छोक्यों और धार्मिक आयुजिनों में गाती ती नेहा कक्कर इंडिया ही नहीं बलकि कई अलग-अलग शेरों में कॉंसर्ट कर चुकी है। नेहा ने एक हजार से भी ज्यादा लाइब कॉंसर्ट कर चुकी है। नेहा कक्कर ने सिंगिंग के लिए कोई भी ट्रेनिंग नहीं ली थी। उन्हें जगराता गाने के लिए 200 से 300 रुपे मिला करते थे। कक्कर को सेलफी लेने का बहुत शोग है इसलिए नेहा को सेलफी कुईन भी कहा जाता है तो दोस्तों यह थे नेहा कक्कर के कुछ किसी लगी आपको यह वीडियो हमें कमेंट करके जरूर बताएं अगर आप भी नेहा कक्कर के फैन है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें